राम राम जी, सभी भाई बहनों को राम राम। मैं हूं बाबा रामदास और आप देख रहे हैं baba ki khari khoti। कल तब एक पिक्चर, एक फोटोग्राफ पूरे देश में देखने को मिली जिसमें राहुल गांधी के साथ बजरंग पुनिया और विनेश फोगाट खड़े। तो मैं जो बात पिछले दो साल से लगातार कहता आ रहा हूं कि ये पूरा षड्यंत्र, पूरा नाटक और जंतर मंतर पे धरना, रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के पूर्व अध्यक्ष ब्रज भूषण शरण सिंह के खिलाफ ये जितने भी आरोप और पूरा जो नाटक नौटंकी था ये आंदोलन की, ये सब कांग्रेस की टूल किट थी जिसमें इन पहलवानों को मोहरा बनाया गया था और इनको लालच ये दिया गया था कि तुमको तो दे देंगे कुश्ती संघ, रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष तुमको बना देंगे, संघ तुम्हारा हो जाएगा, तुम अपनी मर्जी से कुश्ती चलाना, बाकी हमारा ये काम कर दो। कल के अखबारों में जो लिखा गया इस राहुल गांधी और की जो मीटिंग हुई है बजरंग पुनिया और विनेश फोगाट के साथ, कि Congress is trying to consolidate the Jat vote. Bajrang Punia और विनेश फोगाट के साथ खड़े होकर, इससे पहले, इससे पहले भी एक बार बजरंग पुनिया गए के अखाड़े में गए थे राहुल गांधी, और वहां पे जाके कुछ दंड बैठक मार के आए थे, कुछ ठंडई वगैरह बादाम रगड़ के पिलाए गए थे इनको। तो कल जो है ये मिले और फिर एक स्पेकुलेशन हो गई तेज की हरियाणा में जो है इन दोनों को कांग्रेस अपने टिकट पे चुनाव लड़ा रही है। तो इनका हरियाणा कांग्रेस से कनेक्शन तो पहले दिन से क्लियर था, और हमारे जैसे लोग तो डे वन से कह रहे थे कि ये एक पॉलिटिकल गेम है, ये एक पॉलिटिकल टूल किट है, कांग्रेस की टूल किट है, जिसमें बहन बेटियों, हमारी बेटी का शोषण हो गया, इसको भावनात्मक मुद्दा बना के जाट समुदाय को भाजपा के खिलाफ खड़ा करने का, कंसोलिडेट करने का, पोलराइज करने का ये षड्यंत्र था, जिसमें कांग्रेस पूरी तरह कामयाब होती दिख रही है।
उसके बाद जब विनेश ओलंपिक लड़ने गई, ओलंपिक में कुश्ती पहले दिन की तीन कुश्तियों के दौरान इस इंडिया अलायंस के इनके जो गुर्गों का जो रवैया रहा और जिस तरीके से उसको जो है वो एंटी मोदी एंटी बीजेपी एक रेटोरिक बनाया गया कि मोदी क्या किस मुंह से जो है विनेश को फोन करेंगे, देश की बेटी होगी, अब तक तो हरियाणा की बेटी थी, जाटों की बेटी थी, अब तो देखो वापस मेडल पोडियम पे पहुंच गई तो मेडल के करीब आ गई, गोल्ड मेडल लेगी, अब देश की बेटी फिर बना दी। खैर साहब, विनेश फोगाट की किस्मत ने पलटा खाया और वो पुनः पुनर्मुष्को भाव होता है ना, वो एक कहानी है कि राजा एक ऋषि था, उसने चूहिया को जो है राजकुमारी बना दिया, फिर पता नहीं क्या मैटर फंस गया, फिर वापस चूहिया बना दी थी वो। तो ये ईश्वर ने न्याय किया कि चूहिया को राजकुमारी बनाया तो फिर चूहिया बना दिया। तो कहाँ ओलंपिक मेडलिस्ट होना था, जहां आज खाप का खाप मेडलिस्ट हो गई, खाप खाप चैंपियन। अब खाप ओलंपिक कराया करेगी और खाप का मेडल पहन के विनेश फोगाट आंडिया करेगी। और पहले खाप की बेटी थी, फिर हरियाणा, हरियाणा की बेटी हुई, जब ओलंपिक में गई तो वापस देश की बेटी बन गई थी, पर ईश्वर ने उसको वापस खाप की बेटी बना दिया। जो कल तक देश की बेटी थी और जिसका silver medal पक्का हो गया था फाइनल बाउट में, और जो कि गोल्ड की प्रबल दावेदार थी, वो पांच घंटे के अंदर भगवान ने वापस खाप की बेटी बना के वापस भेज दी। अब बात यह था कि मैं राहुल गांधी जी को एक चीज के लिए आगाह करना चाहता हूं। कल की अगर वो फोटो आपने देखी होगी, अगर नहीं देखी तो ध्यान से देख लियो, ओपनली अवेलेबल। उसमें राहुल गांधी बहुत चिपक के इन दोनों से खड़ा है, चिपक के। तो राहुल जी एक बात का ध्यान रखियो, ये ऐसे ही चिपक के ब्रजभूषण से भी फोटो खिंचाते थे ये तीनों, और एक नहीं है, करीब पच्चीस हजार फोटो पा जाएंगी जहां ये ब्रजभूषण शरण सिंह से चिपक के खड़े हैं, एकदम फेविक्विक का जोड़ सुना है, एक होता है फेविकोल का जोड़, फेविकोल चिपकने में आधा पौना घंटा ले ले है पकने में, एक होता है फेविक्विक का जोड़। ये तो ऐसे थे मानो कति फेविक्विक से चिपका रखे हों ब्रजभूषण के।
आपकी तो एक ही फोटो है इनके साथ, ब्रजभूषण की पच्चीस हजार पा जाएंगी, जहां ये ब्रजभूषण से चिपक के खड़े हैं तीनों अलग अलग विभिन्न मौकों पे, और ब्रजभूषण के गुणगान कर रहे हैं। फिर इनने john sossan के आरोप लगा दिए थे। तो मुझे कल बड़ी चिंता हुई है भाई राहुल जी आपकी, सही बताऊं, एक तो आपने उंगलियों में आंगली में आंगली गाल के विनेश का तो हाथ पकड़ रखा है, बजरंग ने आपकी पीठ पे हाथ धर रखा है, आपका हाथ दूसरा वाला कहां है ये दिखाई नहीं दे रहा फोटो में। आप सभी दर्शकों को ध्यान से मैं कहूंगा कि राहुल गांधी के दोनों हाथ चेक करो, एक पे तो उन्होंने विनेश का हाथ पकड़ रखा है, दूसरा हाथ कहां है दिख नहीं रहा। ऐसे ही आरोप इन्होंने ब्रजभूषण पे लगाए थे कि ब्रजभूषण ने पीछे पीछे पिछवाड़े में बैट टच कराया। तो कौन सी टूर्नामेंट हो रहा था जहां वो ट्रायल के बाद बोले मैं इसके बगल में खड़ी हुई तो फिर इसने ब्रजभूषण ने मेरे बैट टच कर दिया, है ना। एक आरोप ये भी है, छह आरोपियों में से एक आरोप यही है। तो भाई देखिए इनको ये आरोप, झूठे सच्चे आरोप लगाने की आदत है। बजरंग पुनिया कल को ये आरोप ना लगा दे कि जब हम फोटो खिंचाते थे तो राहुल गांधी जो है पीछे तो बैट टच कर रहा था मेरा, कोई पता नहीं है, क्योंकि पूर्व में ऐसा हो चुका है, बैट टच के आरोप लगाते आए हैं ये। तो राहुल जी कहीं देखना आपके ऊपर बैट टच के आरोप न लगा दें ये। ये वफादार लोग नहीं हैं, ये अपने लालच में कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी आरोप लगा सकते हैं और अपने निजी फायदे के लिए किसी भी लेवल तक गिर जाने वाले लोग हैं। तो राहुल जी आप बहुत, आपको बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। आप हरियाणा में चुनाव लड़े, पूरी ताकत से चुनाव लड़ें, इन दोनों को भी लड़ाएं, बहुत अच्छी बात है। पर यह ध्यान रखना कि कल न ये आपके ऊपर भी बैट टच के, और महारा तो john sossan कराया था राहुल गांधी ने अपने घर बुला के, ऐसे आरोप भी लगा सकते हैं। कहीं ये चुनाव चुनाव हार गए ना तो इन, इन आरोपों के लिए भी। और एक बात बताऊं, जो माल बिकाऊ होता है ना, जो भी माल बिकाऊ माल, आज आपने दाम दे दिए तो आपके, आपके बिक के आपके थैले में आ गया, पर बिकाऊ माल है, ध्यान रखियो, कल ना कोई और दाम दे देगा।
कल को कोई और भी तो आप, ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ आप ही के पास दाम है, कल को कोई और बोल देगा कि आ जाओ भाई मैं ये वाला दे रहा हूं पद, या मैं, आपने wfi का वादा किया था, टिकट का वादा किया होगा, तो आपके पक्ष में आ गए, आपके पक्ष में बिक गए, आपकी टूल किट बन गए। कल ना कोई और भी ऐसा कोई वादा कर देगा। तो ये बिके हुए लोग हैं। और जो आदमी उस चीज के प्रति जिसने सब कुछ दिया जीवन में, उसके प्रति अगर आप वफादार नहीं हैं, इन तीनों से मुझे सबसे बड़ी शिकायत ये रही कि इन तीनों को, साक्षी, विनेश, बजरंग को आज तक जीवन में जो भी कुछ हासिल हुआ वो कुश्ती की वजह से हुआ, परंतु अपने निजी फायदे के लिए इन्होंने कुश्ती को भी बदनाम करने में, कुश्ती के साथ धोखाधड़ी, फ्रॉड, दगाबाजी, विश्वासघात करने में एक मिनट की देरी नहीं लगाई कि हम कुश्ती को बदनाम कर रहे हैं। जब इन्होंने आरोप लगाया था ना और पूरे सिस्टम को करप्ट बताया था, पूरे के पूरे लखनऊ सेंटर, साई सेंटर को ही बदनाम कर दिया, एक हजार लड़कियों पे लांछन लगा दिए, हमारे पूरे कोचिंग कम्युनिटी पे लांछन लगा दिए, पूरी हमारी wfi को लांछित कर दिया। तो इनको ये नहीं पता था कि ये जित इस नाली में ये जितने कीचड़ मार रहे हैं, ये सब, ये सारा कीचड़ जो है वो अंत में तो कुश्ती के उजले धवल वस्त्रों पे ही तो पड़ रहा था। तो इन्होंने अपने निजी फायदे के लिए ये जो भी षड्यंत्र रचे, इससे कुश्ती कितनी बदनाम हुई पूरी दुनिया में। तो जो आदमी कुश्ती के साथ दगाबाजी कर सकता है पहलवान होते हुए, और वो भी कोई छोटा मोटा डिस्ट्रिक्ट लेवल का पहलवान नहीं जिससे कुश्ती से कुछ हासिल ना हुआ हो, इनका तो पूरा व्यक्तित्व और आज का पूरा इनका जो भी टोटल, इनकी जो टोटल पर्सनालिटी है या आज तक इनका जो कुछ भी अचीवमेंट है, इन्होंने जिंदगी में आज तक जो कुछ भी हासिल किया वो कुश्ती की बदौलत किया, और कुश्ती से ही इन्होंने दगाबाजी की। तो जो आदमी कुश्ती से दगाबाजी कर सकता है वो कल को आपके साथ भी कर सकता है। ठीक है, आज आपने इनको सटा रखा है, आज आपने इनको सिर पे बिठा रखा है, आज ये आपकी धुन पे नाच रहे हैं, ये ध्यान रखियो, ये बिके हुए लोग हैं, ये कल को किसी और से भी बिक जाएंगे। और हरियाणा की पब्लिक से, हरियाणा की जनता से भी निवेदन है कि ऐसे लोगों को इवैल्यूएट करिए कि जो कुश्ती के सगे नहीं हुए, जो हनुमान जी को साक्षी मान के भी झूठ बोल गए, ऐसे गंदे घिनौने आरोप लगा गए, झूठे आरोप। मैं इसलिए, अच्छा एक बात और बता दूं, मैं बार बार ये क्यों बोलता हूं कि झूठे आरोप है, क्योंकि मैं कोर्ट में जो प्रोसीडिंग चल रही है और जो ये जितने भी लोग इनका पक्ष लेते हैं इन पहलवानों का, एक ने भी चार्जशीट नहीं पड़ी, एक ने भी, नॉट इवन अ सिंगल। और जिन लोगों ने चार्जशीट पढ़ी है या जो कोर्ट की प्रोसीडिंग पे ध्यान दे रहे हैं, उनको सब बात एकदम क्रिस्टल क्लियर है। तो मैं जो ये कहता हूं ना झूठे आरोप हैं, एक ने तो पॉक्सो वाले ने तो वापस ही ले लिया, बाकी तीन लड़कियों के आरोप ऐसे हैं कि उन्होंने बोला जी मारे के लिए दिल्ली में न्योक रहा, उस दिन ब्रजभूषण सिंह दिल्ली में थे ही नहीं। और ब्रजभूषण सिंह, मैं हमेशा, मैं कम से कम 25 वीडियोस में ये बात कह चुका हूं कि भाई ब्रजभूषण कोई ऐसा अकेला घूमने वाला तो आदमी है नहीं जो कह दे मैं तो जी दिल्ली में था। ब्रजभूषण सिंह के साथ जब वो कलकत्ता, वहां लखनऊ या यूपी में होते हैं, 30 लोगों की एक सुरक्षा बल उनके साथ रहता है, जिसमें लगभग 25 पुलिसकर्मी होते हैं। और वो पुलिसकर्मी जब भी कहीं निकलते हैं ना अपने अपनी बैरक से, तो बाकायदा रोज नामचे में रवानगी दर्ज करते हैं। उनका एक लॉगबुक होती है कि आज सुबह सात बज के पच्चीस मिनट पे हमने अपनी बैरक यहाँ के लिए छोड़ी। 25 के 25 सिपाही, और सिर्फ सिपाही नहीं होते, एक दस बारह पंद्रह सिपाही होते हैं, कुछ एक आधा हवलदार होगा, एक आधा एएसआई होगा, एक इंस्पेक्टर रैंक का आदमी भी होगा। और उनका पूरा, और उसके बाद सारा दिन के जो उनके रिकॉर्ड कि यहाँ पे गए, ये उद्घाटन किया, यहाँ पे गए, इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया, यहाँ पे लेक्चर दिया। तो इतना बड़ा वीआईपी तो उसको तो पूरा होता है ना, आज 10 बजे यहाँ गया, 11 बजे यहाँ गया, फोटोग्राफ्स है, वीडियोज है। उन्होंने वो हजारों वीडियोग्राफ्स और फोटोग्राफ्स सबमिट कर दिए कि जी जिस दिन ये दिल्ली में john sossan के आरोप लगा रहे हैं, उस दिन तो हम थे ही नहीं, हम तो गोंडा में थे, हम तो यहाँ जिम का उद्घाटन कर रहे थे, हमारे ये कर रहे थे, शाम को हमने ये कार्यक्रम में हिस्सा लिया। उसी तरह एक बार इन्होंने आरोप लगाया मैं मारे गया दिल्ली में नहीं करा, उससे एक रात पहले ही हवाई जहाज से वो 7000 किलोमीटर दूर चले गए थे। पता लगा आज का आरोप है वो तो पता पिछले शाम ही दिल्ली से उन्होंने फ्लाइट पकड़ ली थी, उसका भी पूरा रिकॉर्ड है। इसलिए मैं कहता हूं झूठे आरोप लगा के सिर्फ कुश्ती संघ पे कब्जा करने के लिए ये षड्यंत्र रचा गया था और कांग्रेस के कहने पर रचा गया था। deependra hudda की इस षड्यंत्र में पूरी तरह शामिल थे। इसलिए हरियाणा की जनता को भी ये पता होना चाहिए कि ये पूरा खेल क्या था, और वो खेल अब पूरी तरह क्लियर हो गया है कि ये कांग्रेस की टूल किट है। इसलिए भैया चौकन्ना रहो, सावधान रहो, आंख कान नाक खोल के सोच समझ के। ये लोकतंत्र है, ये आपके भविष्य का मामला है, इसलिए हरियाणा की जनता से कह रहा हूं। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं जी। Thank you very much.